जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपना ही YouTube channel Jobs For You में। दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से, जिसमें कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का vacancy आया हुआ है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आपको कैसे फिल करना होगा इसकी पूरी जानकारी मैं आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ। आप अपने घर बैठे अपने फ़ोन से ही इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि किसी vacancy के बारे में सबसे पहले अपडेट मैं इसी चैनल पर लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको all Jobs For You dot com के ऑफिशियल पेज पे आ जाना होगा। मैं इस पेज का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको आ जाना नीचे नीचे आने के बाद व्हाट्सएप में भी आपको देखने को मिल जाएगा और ऑनलाइन फॉर्म वाले सेक्शन में भी आपको देखने को मिल जाएगा Bihar SHSB CHO online form 2022। तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप अगले पेज पे आ जाएंगे। मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला था। अपडेट के बारे में बात करें तो आज का अपडेट निकल के आया हुआ है। टोटल यहाँ पे 4050 पोस्ट के लिए भर्ती आया हुआ है। नीचे आने के बाद और भी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा vacancy को लेकर, तो आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इसका जो अप्लाई डेट है आपको देखने को मिल जाएगा 11 फरवरी 2022 से स्टार्ट हो गया है। फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको आ जाना होगा नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इंपॉर्टेंट लिंक के नीचे अप्लाई ऑनलाइन। इसके आगे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना होगा। तो चलिए मैं आपको रजिस्ट्रेशन करके दिखा देता हूँ, उसके बाद फॉर्म अप्लाई करके लॉगिन करूँगा, फिर आपको फॉर्म अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले अपना नाम यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना होगा। जैसे अगर आपका रवि नाम, रवि कुमार नाम है तो केवल यहाँ पर रवि लिखेंगे। अगर आप मिडिल नाम है तो मिडिल नाम भी लिखेंगे, और रवि कुमार है तो इसमें रवि लिखेंगे, और यहाँ पर लास्ट नेम में आप कुमार लिखेंगे। तो ऐसे ही लिखना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप जैसे आप अपना नाम लिख लेंगे, फिर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा पोस्ट अप्लाइड। आप एक ही पोस्ट के लिए भर्ती आया हुआ, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की ये vacancy है। उसके बाद आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, कौन सा आपका इसमें से क्वालिफिकेशन है, जिस भी क्वालिफि जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है उस पर आप टिक करेंगे। उसके बाद जैसे नीचे आएंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा नर्सिंग काउंसिल। अगर आप नर्सिंग काउंसिल में अगर आप रजिस्टर्ड हैं तो आप यस करेंगे, नहीं रजिस्टर्ड हैं तो नो करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप नो करेंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, तो आपको यस ये करना ज़रूरी है। अगर आप रजिस्टर्ड हैं नर्सिंग काउंसिल में, अगर रजिस्ट्रेशन है आपके पास तो आप तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, तभी आप एलिजिबल हो पाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे नर्सिंग कौन से नर्सिंग काउंसिल, जैसे यहाँ पे बिहार नर्सिंग काउंसिल है, इंडिया नर्सिंग काउंसिल है या एनी स्टेट नर्सिंग काउंसिल है, आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अगर आप बिहार नर्सिंग काउंसिल से काउंसिल है आपके पास तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे। अगर इंडिया का है तो ये इस पर सेलेक्ट करेंगे, या अदर स्टेट का है तो नीचे सेलेक्ट करेंगे। बाकी यहाँ पे आपका जो काउंसिल नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपको यहाँ पे फिल करना होगा। उसके जस्ट नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे क्या आप इंडियन सिटीजन है तो आपको यस करना होगा। आप बिहार के रहने वाले हैं तो यस करेंगे, अगर आप बिहार के रहने वाले नहीं है तो आप नो करेंगे, डोमिसाइल ऑफ यहाँ पे बिहार। उसके बाद अपना कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट करना होगा, कौन से कैटेगरी से आप अप्लाई करेंगे, जिस भी कैटेगरी से आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। बाकी डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। इसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक कैलेंडर ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। उसके जस्ट नीचे आपको देखने को मिलेगा आपका कितना आपका एज हुआ। उसके जस्ट नीचे आपको जेंडर सेलेक्ट करना होगा, मेल या फीमेल। उसके बाद अगर आप फिजिकली हैंडीकेप हैं, विकलांग हैं, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, वो भी चालीस परसेंट से अधिक है तभी आप इसको यस करना होगा, नहीं तो आपको नो रहने दूँगा देना होगा। तो मैं विकलांग नहीं हूँ तो मैं नो कर लूँगा, अगर आप हैं तो यस करेंगे और भी यहाँ पे अपना टाइप जो भी हो फिल करेंगे। उसके नीचे अगर आप फ्रीडम फाइटर से आते हैं तो आप इसको यस करेंगे, नहीं आते हैं तो नो करेंगे। उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा फ्रीडम फाइटर बिहार डोमिसाइल से हैं तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। आ, मैंने यहाँ पे नो करा है, ये सॉरी यस कर दिया है, मैं इसको नो करूँगा तो ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ फिल करना होगा, जो एक्टिव ईमेल आईडी है उसके नीचे confirm email ID, same email ID नीचे फिल करना होगा। उसके जस्ट नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा, जो अभी एक्टिव है उस पर ओटीपी जाएगा। तो ये सब फिल करने के बाद आपको नीचे देखने को मिल जाएगा ये कैप्चा, ये कैप्चा आप यहाँ फिल करेंगे, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद सबमिट एंड कंटिन्यू पर आप क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर आप अगले पेज पे आ जाएंगे। आपका जो स्टेप वन है रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो गया है। बाकी मैं डिटेल्स हाइड कर लूँगा और यहाँ पर मुझे मेरा जो रजिस्ट्रेशन नंबर है मिल गया है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ ये रहा है, आपका डेट ऑफ बर्थ भी ये सब देखने को मिल जाएगा और आपको यहाँ पर नीचे और भी जानकारी देखने को मिल जाएगा। मैं ये सब हाइड कर लूँगा अपने सिक्योरिटी के लिए। बाकी और भी जानकारी आपके ईमेल एड्रेस पर मैसेज के द्वारा मिल जाएगा। लॉगिन डिटेल्स, आपका लॉगिन डिटेल्स हो आपको मेल मिल जाएगा। तो मुझे मेल मिल चुका है और लॉगिन डिटेल्स में अब मुझे मिल चुका है मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर और मेरा पासवर्ड, यही रजिस्ट्रेशन नंबर ये है और पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ रहने वाला है। चलिए मैं कंटिन्यू कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ तो मैं इस पेज पे आ जाऊँगा। अगर आप इस पेज पे नहीं आते हैं तो फिर आपको इसके पेज पे आना होगा, यहाँ पे all jobs for you dot com के इस पेज पे। उसके बाद सिंपली आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप अपना यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, उसके नीचे आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो। उसके बाद ये कैप्चा है, यहाँ पे आप फिल करके सिंपली लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं इस एप्लीकेशन को लॉगिन करता हूँ। तो फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आएगा। फर्स्ट में बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार आपको देखने को मिल जाएगा, एप्लीकेशन नंबर, उसके जस्ट नीचे आपका नाम देखने को मिल जाएगा। और नीचे यहाँ पे आपने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर लिया रजिस्ट्रेशन का, आपका दूसरा स्टेप है पर्सनल डिटेल्स और एजुकेशनल डिटेल्स का, तो आपको ये फिल करना होगा। जैसे नीचे जाएंगे और भी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स इसी पेज पे जैसे नीचे आएंगे जो भी आपने डिटेल्स फिल करा है ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। मैं हाइड कर लूँगा अपने सिक्योरिटी के लिए, तो ये सब हाइड कर लूँगा मैं। उसके जस्ट नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे यहाँ से आपको फिर से फिल करना होगा। यहाँ पे अपने फादर्स नेम आप फिल करेंगे, जिसमें आपको एम आर एम एस या श्री श्रीमती कुमारी ये सब आपको यूज नहीं करना होगा, यहाँ पे नीचे दे रखा है। उसके नीचे आप अपना मदर्स नेम फिल करेंगे। उसके बाद आधार कार्ड नंबर यहाँ फिल करेंगे। आधार कार्ड नंबर नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, लेकिन आधार कार्ड नंबर हो तो आप फिल जरूर करिएगा। उसके नीचे आपको मैरिटल स्टेटस देखने को मिल जाएगा, मैरिड या अनमैरिड आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके जस्ट नीचे आपका एड्रेस रहने वाला है, अपना फुल एड्रेस जो रहने वाला है प्रेजेंट एड्रेस वो आप यहाँ फिल करेंगे। जैसे फिल करते हैं line one, line two, line three में विलेज, पोस्ट, ब्लॉक ऐसे फिल कर लीजिएगा। उसके बाद स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे तो मैं बिहार यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा तो आ गया। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट मेरा ये सिवान रहने वाला है। उसके बाद पिन कोड आपको यहाँ पे अपना पिन कोड फिल कर लेना होगा। उसके जस्ट नीचे आता है परमानेंट एड्रेस, वो ऊपर प्रेजेंट एड्रेस था, परमानेंट एड्रेस, दोनों एड्रेस सेम है तो सिंपली आपको इस बॉक्स को चेक कर देना होगा। जैसे चेक करेंगे दोनों में सेम एड्रेस फिल हो जाएगा। तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे सॉरी ये इसमें दोनों में सेम एड्रेस, जैसे यहाँ पे देखिए बिहार और सिवान मैंने सेलेक्ट करा था, फिल हो गया है। उसके नीचे आने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से ये सब आपको फिल करना होगा। जैसे मैंने जो सेलेक्ट करा था यहाँ पे टेंथ का आपको डिटेल्स यहाँ फिल करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने बोर्ड या यूनिवर्सिटी नेम यहाँ फिल करना होगा। उसके बाद स्पेशलाइजेशन में आप यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट कर सकते हैं, इसमें ऑल सब्जेक्ट्स आता है। उसके बाद यहाँ पे आप पासिंग ईयर में पासिंग ईयर लिखेंगे, उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स, उसके बाद ऑब्टेन मार्क्स कितने मार्क्स आपको मिला है, उसके बाद परसेंटेज यहाँ पे आपको फिल करना होगा। ये मैट्रिक का हो गया। उसके बाद बीएससी नर्सिंग का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो बीएससी नर्सिंग में कि आप जो भी आपने क्वालिफिकेशन यहाँ पे सेलेक्ट सेलेक्ट किया देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे काउंसिल या यूनिवर्सिटी नेम लिखेंगे, स्पेशलाइजेशन लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे पासिंग ईयर लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स लिखेंगे, ऑब्टेन मार्क कितने मार्क्स आपको मिला है, उसके बाद परसेंटेज आपको यहाँ पे फिल करना होगा। ये सब फिल करने के बाद इसके टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करना होगा। इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आप क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड जैसे आप सेव करेंगे आप फिर से इस पेज पे आ जाएंगे। तो आपका रजिस्ट्रेशन और आपका पर्सनल डिटेल्स और क्वालिफिकेशन एजुकेशनल डिटेल्स फिल हो गया। अब आपका अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर पे आपको आप रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे और यहाँ पे अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर लेता हूँ, फिर आगे आपको दिखाते हैं। नीचे आएंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अपलोड फोटोग्राफ। तो फोटोग्राफ के लिए ये साइज़ क्या रहने वाला है पूरी जानकारी यहाँ पे दे रखा है। आपका के बी क्या रहने वाला है, सौ से दो सौ के बी। उसके बाद D P I दो सौ डी पी I में आपको स्कैन करना होगा, वो आप प्रिंटर से सब दे रखा है। और भी जानकारी यहाँ पे क्लिक करके रिसाइज कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पे लिख पाएंगे। इस पर चूज फाइल पर क्लिक करके अपना फोटो चूज करेंगे, उसके बाद अपलोड पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स मैंने अपना फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों अपलोड कर लिया है। यहाँ पे लास्ट में मैंने सिग्नेचर भी सक्सेसफुली अपलोड कर लिया है। जैसे नीचे आएंगे फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स फ़ोटो बनाने में आपको दिक्कत होगा तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको साइज में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप क्लिक here वाला ऑप्शन पर हेयर पर क्लिक करेंगे, आप अगले पेज पे आ जाएंगे। मैंने यही से अभी सही से अपना बनाया फ़ोटो और मैंने अपलोड किया। यहाँ पे आपको सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करके आपको अपना एक इमेज सेलेक्ट कर लेना। मैंने ये इमेज सेलेक्ट करा, उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना विथ आपको रखना होगा, जो आपका ये एक सौ तीस रखिएगा अपने हिसाब से। ये एक सौ इक्यासी हो गया है तो ये चल जाएगा। इसको एक सौ नब्बे से अधिक नहीं होना चाहिए और एक सौ बीस से ये कम नहीं होना चाहिए। एक सौ नब्बे से अधिक ना हो, ये एक सौ नब्बे से आ, कम ना हो, ऐसे करना होगा। उसके बाद पिक्सल पे आपको सेलेक्ट रहने देना होगा। उसके जस्ट नीचे आना होगा, ये ऑप्शनल है, इसको छोड़ दीजिएगा। ओरिजिनल जेपीजी इमेज ये सब आपको छोड़ देना होगा। सिंपली आपको रिसाइज पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका जो फोटो रिसाइज होकर आ जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे डाउनलोड इमेज पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना होगा। यहाँ पे जो आपका पिक्सल है ये आपको देखने को मिल जाएगा, के बी कितना है ये सब आपको देखने को मिल जाएगा, आपका फोटो है। ऐसे डाउनलोड करके आपको अपलोड कर लेना होगा। सिग्नेचर भी सेम ऐसे ही करना होगा। सिग्नेचर का भी यहाँ पे नीचे ये सब दे रखा है आपका क्या रहने एक सौ चालीस एक सौ साठ के बीच में आप, आपका पिक्सल रहने वाला है। मैंने फोटो नीचे सब अपलोड कर लिया है। उसके नीचे आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो आपका काउंसिल का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा, जो जे पी डी एफ फाइल में होना चाहिए। बाकी यहाँ पे आपको नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा पीडीएफ में। उसके जस्ट नीचे आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। ओबीसी सर्टिफिकेट यहाँ पे आप अपलोड करेंगे। तो चलिए मैं ये अपलोड करके फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया था और ये उसके बाद सबमिट किया तो हो गया। आप अपलोड कर लीजिएगा अगर आपके पास हो तो। करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आएगा। आपने क्वालिफिकेशन फिल करा, आपने सिग्नेचर फिल करा, प्रीव्यू पर आपका ये पेज ओपन होकर आएगा। फ्रेंड्स ये जो फॉर्म है प्रीव्यू हो गया, जैसे ये आपको देखने को मिल जाएगा। जो भी डिटेल्स आपने फिल करा है सब आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप एक बार चेक कर लीजिएगा, सही से क्वालिफिकेशन ये सब देखने को मिल जाएगा। आपने क्या क्या अपलोड किया ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इस बॉक्स को चेक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू टू पेमेंट पर क्लिक करना होगा। अगर कुछ गलत है तो आप इसको एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा। इसको एक बार सही से चेक कर लेना होगा, जो भी आपने प्रीव्यू किया है इसको सही से चेक करके फिर आप कंटिन्यू टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड जैसे आप पेमेंट पर क्लिक करेंगे आप अगले पेज पे आ जाएंगे। पाँच सौ रुपया पेमेंट करना होगा। इसके लिए यहाँ पे इस बॉक्स को टिक करना होगा। टिक करने के बाद क्लिक टू पे पे आपको क्लिक करना होगा, ओके पर क्लिक करना होगा। आप अगले पेज पे रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। आपको इंतजार करना होगा जब तक ये पेज ओपन नहीं हो रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स आगे मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको पेमेंट करना होगा। इसकी पूरी जानकारी मैं आगे इस वीडियो में दूंगा। तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे ये सही से ओपन नहीं हुआ है। ये फ्रेंड्स अभी सही से ओपन हो गया। मैं हाइड करूँगा अपने सिक्योरिटी के लिए ये सब जानकारी। उसके जस्ट नीचे आएंगे तो आपको कैसे पेमेंट करना होगा ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, रुपया डेबिट कार्ड, रुपये credit card, net banking, Bhim UPI, QR code. तो सबसे आसान रहेगा। आप अगर आपके पास एक दूसरा फ़ोन है तो ये आपके लिए बहुत ही आसान रहने वाला। आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे, आगे और भी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे debit card, credit card number डालेंगे। उसके बाद आगे आपको पे नाउ पर क्लिक करना होगा। अगर आप दूसरा कोई लेते हैं उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। चेंज, चेंज पे क्लिक करके आप मेथड चेंज कर सकते हैं। क्यू आर कोड पर क्लिक करेंगे, उसके बाद और भी जानकारी आगे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे पेमेंट करना चाहते हैं कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपका जो फॉर्म है प्रिंट हो जाएगा। तो अभी मैं पेमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मैं ये डेमो के लिए वीडियो बनाया था, आपको कैसे अपना फॉर्म फिल करना होगा।
पेमेंट करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं।